अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ताबिश है और आप देख रहे हैं मेरी ये video on Tashify YouTube channel and Desi Crypto Guru. असल में आप लोग मुझे जानते हैं Tashify से चैनल से, जिस पे मैंने वीडियोस पोस्ट की हैं about life style in Sweden. लेकिन अब मैंने एक दूसरा चैनल डेवलप किया है सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए जो कि cryptocurrency में इंटरेस्टेड हैं। जी हाँ, क्योंकि इस वक्त cryptocurrency का बूम चल रहा है और बहुत तेज़ी से ऊपर जा रही है cryptocurrency. तो मैंने बड़े ही आसान लफ्ज़ों में, आसान तरीके से, ताकि आपको बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ में पड़े बगैर आपको दिखाया जा सके कि आप भी कैसे आज इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने बेटर फ्यूचर के लिए। अच्छा, before we go into the video, मैं आपसे दो तीन चीज़ें कहना चाहता हूँ। एक चीज़ तो ये कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, तो आपने जो भी करना है अपनी समझ बूझ के साथ करना है। दूसरी चीज़ ये कि आपने जो भी पैसा इन्वेस्ट करना है ये सोच के इन्वेस्ट करना है कि आप उसे लूज़ भी कर सकते हैं, ये ट्रेडिंग है बेसिकली। और तीसरा आपने तीसरा आपने ये काम करना है कि आपने अपने पैसे किसी को भी नहीं देने। आपसे मैं कोई पैसे नहीं मांग रहा। आप अगर फेसबुक यूज़ कर सकते हैं, इंस्टाग्राम यूज़ कर सकते हैं, आप अगर मोबाइल ऐप्स यूज़ कर सकते हैं तो आप भी ये सारा कुछ कर सकते हैं। कोई बहुत बड़ा हवा नहीं है। और मेरा मकसद सिर्फ इस चैनल का ये है कि मैं आप लोगों को सिखा सकूँ। अगर पूरी दुनिया में लोग इस क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट करके लाखों कमा रहे हैं तो पाकिस्तानी क्यों नहीं, और अगर आप इंडिया में बैठे हुए हैं तो आप लोग क्यों नहीं। तो क्योंकि कंटेंट Urdu में है, पाकिस्तान इंडिया दोनों जगह पे देखा जाता है, तो आप लोगों के लिए ये एक अच्छी वीडियो साबित हो सकती है। आज मैं बात करूंगा पांच बड़ी सब पांच सबसे बड़ी crypto currencies के बारे में। देखिए, हमें ना cryptocurrency का बस ये बता दी bitcoin है बस, या ethereum है, ऐसी बात नहीं है। मैंने ये वीडियोस बनाई हैं और इसमें मैंने बताया है, एक ये भी बनाई है वीडियो, इसके अंदर मैंने बताया Urdu में कि आप पाकिस्तान से बैठ के कैसे कोई भी किसी भी किस्म का कोई कॉइन ख़रीद सकते हैं। अच्छा, अब चलते हैं जी बड़ा क्विकली हम अपनी वीडियो की तरफ, और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। प्लीज़ यार इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस आती रहें, क्योंकि बहुत ही तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही है। मैं आपको इस वीडियो के एंड पे अपना पोर्टफोलियो भी दिखाऊंगा कि मैंने किस किस कॉइन में इन्वेस्ट किया हुआ है और कितना कितना इन्वेस्ट किया हुआ है। ये चीज़ें कोई नहीं बताता, ये चीज़ें बताने के लिए लोग पैसे चार्ज करते हैं, लेकिन मैं आप आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन इसलिए ला रहा हूँ ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो सके। और इस चैनल के ऊपर मैं कॉन्टिन्यूसली पोस्ट करता रहूँगा About cryptocurrency. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जी पांच बड़ी crypto currencies कौन कौन सी हैं और उनका क्या मकसद क्या है, वो हैं क्या, ताकि आपको ये ना हो कि आप खाली बस पैसे लगाते जाएं, आपको पता भी लगे कि यार वो उनका बेसिकली उनका कॉन्सेप्ट क्या है, उसके पीछे है क्या। अच्छा जी, सबसे बड़ी तो है जी bitcoin. Bitcoin का आप लोगों को पता है कि bitcoin एक it's it's a digital gold आप कह सकते हैं। आपने सोना खरीदा हुआ ना अपने घर में, अगर आपके पास सोना पड़ा हुआ तो अगर आपने डिजिटली सोना खरीदना तो bitcoin है, ठीक है जी।
आप Bitcoin को देखें, इस वक्त 46,000 डॉलर का हो चुका है और 31% ग्रोथ हुई है Bitcoin की। अगर आप देखें, मैंने ये वीडियो भी पोस्ट की थी दो तीन दिन पहले अपने चैनल के ऊपर, जिसमें मैंने बताया था कि एलन मस्क ने, जो कि टेस्ला का ओनर है और दुनिया का मेरे ख्याल से सबसे अमीर आदमी है, उसने 1.5 बिलियन डॉलर के Bitcoin खरीदे हैं। अब मकसद क्या है बताने का, ये मकसद ये है कि अगर इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज जो सी हैं आपके इसमें Bitcoin और cryptocurrency के अंदर इन्वेस्ट कर रही हैं, तो इसका मतलब है कि ये एक बड़ा ही स्टेबल बिजनेस हो, हो रहा है और इसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज जंप इन कर रही हैं। तो एक प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट है। अच्छा जी, उसके बाद आप आ जाते हैं Bitcoin. बेसिकली आप अगर देखें तो आज से सिर्फ तीन नब्बे दिन की हम प्राइस निकाल लेते हैं। नब्बे दिन पहले ये था सोलह हज़ार डॉलर का और आज इस वक्त ये टच मैक्सिमम ये टच किया है इस फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर को भी, ठीक है जी। आप इसकी ग्रोथ देखें, पिछले चौबीस घंटे में थोड़ा नीचे गिरा है, ठीक है जी। और उसके बाद पिछले चौबीस घंटे में वन पॉइंट सिक्स परसेंट बढ़ा है, तीस तीस परसेंट बढ़ा है सात दिनों के अंदर। तो जिसने सात दिन पहले Bitcoin खरीदा था, आज उसकी वैल्यू उसके Bitcoin की तीस परसेंट, यानी कि अगर आपने सात दिन पहले लाख रुपया लगाया था तो अब वो एक लाख तीस हज़ार का हो चुका है, ठीक है ना जी। अच्छा, अब आप कुछ लोग पूछ रहे हैं जी ये हलाल है ये हराम है। यार ये अब आपने अपना खुद से आपने करना है, मुझे इसमें हराम नहीं लगता क्योंकि आप के पास लॉस के भी उतने ही चांसेस हैं जितने आपके पास प्रॉफिट के चांसेस हैं। तो बिजनेस इसी चीज़ का नाम होता है। अच्छा जी, आप बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, आप अपना दिमाग यूज़ कर रहे हैं, स्मार्टली इन्वेस्ट कर रहे हैं। यही आप कोई इन्वेंट्री इन्वेंट्री खरीद लेते हैं, कोई कपड़ा खरीद लेते हैं, उसको भी आ, उसकी भी वैल्यू बढ़नी थी। ये भी उसी तरह एसेट है आपका, लेकिन ये डिजिटल एसेट है, ठीक है ना जी। खैर ज़्यादा नहीं जाते हम। Bitcoin जो है जी डिसेंट्रलाइज cryptocurrency है। बेसिकली इसमें आप ये कह लें कि जी डिजिटल वर्ल्ड का ना ये एक गोल्ड है, डिजिटल वर्ल्ड का डॉलर है डिजिटल, इससे आप बाय परचेज कर सकेंगे फ्यूचर में। अगर आप इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो ये बड़ी अच्छी वेबसाइट है, इसके ऊपर जाके आप पढ़ भी सकते हैं इसके ऊपर। अच्छा जी, दूसरा हम उठाते हैं ethereum. Ethereum मुझे बहुत ज़ाती तौर पे पसंद है क्योंकि Ethereum is a it's not only the currency, it's open source network crypto currency का, ठीक है। ये एक नेटवर्क है जिसके ऊपर बहुत सारे डिफरेंट करेंसीज और टोकन्स डेवलप हुए हैं, ठीक है। तो ये इस वक्त सेकंड लार्जेस्ट है। अगर आप इसकी नब्बे दिन की डेवलपमेंट देखें तो ये तकरीबन कोई नब्बे दिन पहले चार सौ साठ तकरीबन डॉलर का था और इस वक्त कहाँ पर चला गया, ये सत्रह अठारह सौ डॉलर को भी इसने टच किया है। पिछले थर्टी डेज़ के अंदर ये फोर्टी परसेंट ग्रोथ हुई है, विच मीन्स कि अगर आपने एक लाख रुपए का ethereum खरीदा होता तो आज थर्टी डेज़ के बाद एक लाख चालीस हज़ार उसकी वैल्यू हो चुकी है। मैं आसान लफ्ज़ों में आपको समझा रहा हूँ, ठीक है जी। उसके बारे में आपने अगर पढ़ना है तो ethereum is a Global open source platform for decentralised application, ठीक है जी। ए, बहुत ज़्यादा बात हो रही है डी डिफाई की, डी डिसेंट्रलाइज फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है जी। उसके उसके बारे में थोड़ा पढ़ें। Ethereum को वो यूज़ कर रहे हैं और दैट इज़ द फ्यूचर, ठीक है। Ethereum आप ये समझ लें कि ये ये एक एंड्रॉयड है। देखिए मोबाइलों की दुनिया में मैं आपको समझाता हूँ, एंड्रॉयड का मोबाइल तो सारे यूज़ करते हैं ना, एंड्रॉयड एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जो कि मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब उस ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर बैठ के आप बहुत सारी डिफरेंट एप्लीकेशंस बना सकते हैं। इसी तरह Ethereum एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आप बैठ के बहुत सारी डिफरेंट एप्लीकेशंस बना सकते हैं जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज़ करती हैं। जिस तरह और उसमें बहुत सारे आप डिफरेंट टाइप के कॉइन्स भी बना सकते हैं। अच्छा, तीसरे नंबर पे टीथर USDT बोलते हैं इसे। USDT बेसिकली क्या है कि आपके पास अगर डॉलर है तो आप आम आपने आम वो करनी है, ट्रांजैक्शंस करनी है, तो उसमें डॉलर की लेन देन कर रहे हैं ना आप। अब आपने जब cryptocurrency खरीदनी है तो उसको भी आपने किसी तरह डॉलर के साथ रिलेट करना ना, तो जो ये जो USDT इसे इसे बोलते हैं स्टेबल कॉइन, ठीक है। ये स्टेबल कॉइन बेसिकली इक्वलेंट है डॉलर के। आप ये समझ लें कि आपने रियल वर्ल्ड में डॉलर करना है तो अगर आपने ऑनलाइन करना है तो USDT is equal to dollar. ये हमेशा अपनी प्राइस को मेंटेन रखता है, डॉलर के साथ मैच करके चलता है, ठीक है जी। इसके बारे में आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं और पढ़ें, सीखें इन चीज़ों को, अपने आप को एलिवेट करें नॉलेज वाइज। अच्छा जी, उसके बाद हम आगे चलते हैं cardano, जो कि मेरा फेवरेट है, और इस, इस वीडियो को एंड तक देखें, मैं आपको अपना पोर्टफोलियो दिखाता हूँ अभी, और वो cardano की उसमें बहुत बड़ी अहमियत है। अच्छा जी, cardano मेरा बड़ा फेवरेट है, 92% इसकी ग्रोथ हुई है लास्ट सेवन डेज़ में cardano. लेकिन मेरा फेवरेट क्यों है उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। देखें, जब Bitcoin आया ना तो Bitcoin एक सर्टन फंक्शनैलिटी प्रोवाइड कर रहा था, आप उसमें वैल्यू स्टोर कर सकते हैं अपनी, लाइक सोने का, जैसे रियल वर्ल्ड में सोना है, इसी तरह डिजिटल वर्ल्ड में Bitcoin आया, लोगों ने अपनी वैल्यू उसमें स्टोर करनी शुरू की, ठीक है कि जी हम मैं दस हज़ार का Bitcoin खरीद लेता हूँ, मैं बीस हज़ार का, तो उसकी वैल्यू जैसे जैसे लोगों ने स्टोर करना शुरू की उसकी वैल्यू ऊपर जाना शुरू हुई। और दूसरी बात यह है कि तो उसकी इतनी ही फंक्शनैलिटी है, ठीक है। उसके बाद Ethereum आया, Ethereum ने कहा भी ब्लॉकचेन को यूज़ करते हुए Bitcoin आप ये चीज़ें तो बड़ी अच्छी कर रहे हैं कि आप वैल्यू स्टोर कर रहे हैं, इसके अंदर लोग लेन देन कर सकते हैं डिजिटल करेंसी के अंदर, लेकिन आप ये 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 चीज़ नहीं कर रहे। तो उसके बाद Ethereum बना और Ethereum के बाद आपने देखा कि लाइन लग गई, कितने ज़्यादा आपके पास वो आए कॉइन्स और टोकन्स आए। अब cardano आया है, cardano को third generation of blockchain applications कहा जा रहा है। अच्छा, अब cardano को मैं सिंपल आसान लफ्ज़ों में आपको समझा देता हूँ कि cardano ने कहा भी Bitcoin आप ये चीज़ें कर रहे हो बड़ी अच्छी कर रहे हो, Ethereum आप ये चीज़ें कर रहे हो ये भी बड़ी अच्छी कर रहे हो, वो चीज़ें क्या हैं वो पढ़ें आप जाके। cardano ने कहा आप ये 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 एप्लीकेशंस नहीं कर रहे, तो cardano एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जो कि वो चीज़ें ऑफ़र कर रहा है जो मिसिंग हैं ethereum के अंदर, ठीक है। अच्छा, अब cardano की अब आप अगर ये देखें तो इसकी एक्सट्रीम बाइंग हो रही है, ठीक है जी। नेटवर्थ इसकी ग्रो बड़ी तेज़ी से हुई है। ये कुछ दिनों के अंदर चौथे नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency बन गई है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसका जो पीछे कॉन्सेप्ट है वो बहुत सारी दुनिया में जो कंपनीज हैं उनके लिए यूजेबल है। इसका जो बिजनेस केस है वो बड़ा सॉलिड है। आप देखें ना कि सबसे बड़ा ये मार्केट कैप वाइज देखें, सबसे बड़ा ethereum वो है bitcoin है, फिर ethereum है, और उसके बाद ये स्टेबल कॉइन है, और उसके बाद ये cardano आ चुका हुआ है। और ये मैं आपको दिखाता हूँ, इस वीडियो को एंड तक देखें मेरा, मैं आपको पोर्टफोलियो दिखाता हूँ, ये सिर्फ XRP के बाद बात करके। अच्छा जी, XRP कल वो किसी ने पूछा होता रिपल के बारे में, तो वो मैं जो उनसा ना वीडियो मुझे ज़हन में नहीं आया, मिक्सअप हो रहा था। रिपल XRP को रिपल ही बोलते हैं। बेसिकली XRP एक आपका लेजर सिस्टम है। बेसिकली ये एक पहला प्रूफ ऑफ ऑफ कॉन्सेप्ट था जिसमें इन्होंने ये इम्प्लीमेंट करना है कि आप लेन देन क्रिप्टो के अंदर आसानी से कर सकें। लाइक आप किसी शॉप में जाएं तो वहाँ पर आप आपने लेट से शॉप वाले को पे करने हैं स्वीडिश क्रोने, या आपने शॉप वाले को पे करने पे, पे करने हैं पाकिस्तानी रुपीस, तो आप अपना cryptocurrency का जो भी आपका वीज़ा और डेबिट कार्ड हो आप वो यूज़ करें। उसमें जो कन्वर्जन हो रही थी वो जो रिपल है वो बड़ा अच्छा उनका एक सिस्टम था। ये बहुत सारी ट्रांजैक्शंस विद इन सेकेंड कर सकता था। क्यों मैं कह रहा हूँ कर सकता था, बार बार मैं आ रहा हूँ उस तरफ भी। तो ये बहुत ज़्यादा इसका जो यूज़ केस था वो रियल वर्ल्ड के अंदर यूज़ केस बहुत अच्छा है, इसलिए ये बहुत अरसे तक तीसरे नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency रही है बिफोर SEC ने जब USA में इसके ऊपर वो केस किया, ठीक है जी। अब वो केस की हेयरिंग चल रही है, उन्होंने सू किया इसको बहुत बड़ा, और उसके बाद ऑफ कोर्स USA में भी ये बैन हुआ हुआ है, बाकी दुनिया में तो चला रहे हैं इसको, लेकिन मेरे ख्याल से कुछ और जगहों पे भी बैन हुआ होगा। लेकिन उसमें सीन ये है कि अब सुनने में आ रहा है कि वो सेटलमेंट करने लगे हैं, और वो जब सेटलमेंट करेंगे तो then it will be back in the in the system, ठीक है जी। और अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप इसमें कर सकते हैं। मैंने की हुई है छोटी सी इन्वेस्टमेंट क्योंकि मुझे लगता है कि इसकी प्राइस काफ़ी ऊपर जाएगी इन फ्यूचर। तो ये थी यार पांच बड़ी cryptocurrency. मैं बाकियों के ऊपर भी वीडियोस बनाऊंगा और आपको समझाऊंगा कि बाकी क्यों है और कैसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं बता था, मैं आपको अपना पोर्टफोलियो थोड़ा सा ओवरव्यू करवा दूँ।
मैंने सबसे ज़्यादा जी cardano होल्ड किया हुआ है और cardano की आप देख रहे हैं कि मेरी जो ग्रोथ है वो 98 परसेंट है मेरे एसेट की। और उसके बाद उसके बाद ethereum है, ethereum की भी ग्रोथ हो रही है। उसके बाद bitcoin थोड़ा सा होल्ड किया हुआ है और उसके बाद मैंने बाइनांस कॉइन होल्ड किया हुआ। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, आप देखें 175 परसेंट ग्रोथ हुई है इसकी। और इसकी ग्रोथ इसलिए हो रही है क्योंकि ये बाइनांस एक्सचेंज का नेटिव कॉइन बन गया है और ये बाइनांस एक्सचेंज का अपना कॉइन है और उन्होंने अब अपनी ही ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर इसको शिफ्ट कर लिया है। तो इसका ये भी आप ये समझें कि ये USDT और bitcoin के बराबर की चीज़ है, लेकिन अभी ये उतना महंगा नहीं है, अभी ये 140 का, माइट भी ये भी फ्यूचर में हज़ारों डॉलर का हो जाए। अच्छा जी, उसके बाद बिट टोरेंट है, ये ये बाकी भी आगे छोटे छोटे सारे के सारे कॉइन्स आ जाते हैं। ले यार, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, कुछ आपने सीखा इससे, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मेरे इस tashify चैनल को जाकर भी देखें, इसमें मैंने वीडियोस पोस्ट की हुई है about life style in Sweden. और उसके साथ साथ अब आपके थोड़े से नहीं कमेंट्स मैं आप लोगों के बाद में एक अलग वीडियो में पढ़ता हूँ क्योंकि बहुत लंबी हो गई है वीडियो। अपना बहुत ख्याल रखें, खुश रहें, मेरे लिए दुआ कर दें। अल्लाह हाफिज़।